दोस्तों, Supreme Court का बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फैसला आया है। आप लोगों ने सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा कि Electoral Bond को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया है। पाँच जजों का बेंच था और जिसको हेड करे थे हमारे chief justice of India D Y Chandrachud. तो उन्होंने ये बोला कि ये जो Electoral Bond scheme है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो आखिर ये Electoral Bond है क्या, ये आखिर चर्चा में क्यों है, क्यों, क्या कारण था कि कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया। तो ये सारे चीज़ों पे हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है, और डिस्कस करूंगा मैं सारे एस्पेक्ट को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करते हैं इस डिस्कशन को। और उससे पहले दोस्तों, आप लोग इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो पहले हम लोग देखते हैं दोस्तों कि आखिर ये पूरा news है क्या। तो देखिए, जैसा कि जो Supreme Court ने जो है वह हाईली एंड एक्चुअली ये जो कोर्ट में फाइल हुआ था 2018 में ही कोर्ट में फाइल किया गया था। और कौन-कौन इसके पटिशनर थे? इनके पटिशनर थे बहुत ही फेमस वकील हैं प्रशांत भूषण, प्रशांत भूषण जी, कपिल सिब्बल, नाम सुना होगा आपने, CONGRESS का लीडर है ये, ये आम आदमी पार्टी में पहले थे और बहुत ही अच्छे लॉयर हैं ये, दोनों बहुत ही बड़े लॉयर हैं। एक एडीआर जो है वह एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म जो एक एनजीओ है, आ, वो उन्होंने भी ये इसमें पटिशनर थे। तो ये तीनों लोगों ने आ, और, और भी लोगों ने पार्टी थी इसमें, लेकिन ये महत्वपूर्ण लोग थे, ठीक है। तो इन्होंने आ, फाइल किया था कि आखिर ये जो Electoral Bond है ये कहीं ना कहीं इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है और इसको है अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित करना चाहिए। तो आखिर जजमेंट कल आ ही गया और उन्होंने आ, Supreme Court ने जैसा बोला कि ये जो Electoral Bond scheme है ये वायोलेट करता है। क्या वायोलेशन करता है ये? राइट टू इन्फॉर्मेशन, जो कि हमारा फंडामेंटल राइट है अंडर आर्टिकल 19(1A के तहत, ठीक है। तो इसलिए इस बेस पे इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया कि ये एक असंवैधानिक है, Electoral Bond को इमीडिएटली जो है वह बंद करना चाहिए, स्टॉप करना चाहिए। तो हम लोग पूरा जजमेंट देखते हैं कि आखिर इस जजमेंट में क्या कहा गया है। दोस्तों, जजमेंट से पहले हम लोग समझते हैं दोस्तों कि आखिर Electoral Bond है क्या, ठीक है। तो Electoral Bond जो है वह इंट्रोड्यूस हुआ था हमारे यहाँ 2017 में और पार्लियामेंट में पार्लियामेंट में ये इंट्रोड्यूस किया गया था एज ए फाइनेंस बिल, ठीक है। और ये पास हो गया पार्लियामेंट से और जो है वह इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है वह 2018 में शुरू कर दिया गया, ठीक है। और ये जो है ये डोनेशन देता है रजिस्टर्ड जो पॉलिटिकल पार्टी हैं उनको रजिस्टर्ड, उनको जो है वह डोनेट इससे द्वारा किया जा सकता है। पैसा को अगर किसी को डोनेशन देना है तो इस Electoral Bond के द्वारा ये दी किया जा सकता है, ठीक है। इसमें जो है और, और पॉलिटिकल पार्टी वो होते हैं रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी जो आरपीए एक्ट, आरपीए एक्ट के अंदर जो है वह रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है। और कोई भी जैसे इंडिविजुअल भी है, कोई भी मान लीजिए अगर डोनेट करना चाहे तो वो भी पैसा दे सकता है, डोनेशन दे सकता है। कोई भी जो है कंपनीज है वो भी जो है इसके अंदर डोनेशन दे सकता है। ये बॉन्ड जो है वह जारी की जाती है एसबीआई के द्वारा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किया जाता है in the domination of denomination of कितना, एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख और वन करोड़, इसके डिनोमिनेशन में ये जारी किया जाता है दोस्तों। अब किसी को साढ़े तीन हज़ार रुपये देना है तो वो नहीं दे सकता है इसके द्वारा, ठीक है, उसको कहीं ना कहीं वो तीन हज़ार रुपये दे सकता है, ठीक है। तो वो इसी डिनोमिनेशन फॉर्म में जो है वह आपको डोनेट करना पड़ेगा और ये जो है वह इंटरेस्ट फ्री होगा ये, ठीक है। और इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो बॉन्ड खरीदा जा सकता है इंडियन सिटीजन के द्वारा भी और कोई भी कंपनीज के द्वारा भी, ठीक है, इंडिविजुअली और जॉइंटली दोनों जो है वो इसको खरीदा जा सकता है। और ये जो वैलिड होता है बॉन्ड पंद्रह दिनों के लिए वैलिड होता है, ठीक है। जब जिस डेट से इशू किया जाता है उससे पंद्रह दिन के लिए ये वैलिड होता है। अब देखिए जैसे एग्जांपल्स मैं आपको बता रहा हूँ कि सपोज जो है वह कोई कंपनी है, सपोज जैसे रिलायंस हो गया, ठीक है, तो रिलायंस जो है वह उसको अगर मान लीजिए एक लाख रुपए डोनेट करना है किसी पॉलिटिकल पार्टी को, मान लीजिए आप CONGRESS को या BJP को, किसी को भी, चाहे आम आदमी पार्टी हो, ठीक है, किसी को भी अगर डोनेट करना है तो वो क्या करेगा कि एक लाख रुपये का वो जो है वह बॉन्ड खरीदेगा एस बी आई से, ठीक है, और एस बी आई से वो बॉन्ड खरीद कर फिर वो पॉलिटिकल पार्टीज को दे देगा। सपोज वो आम आदमी पार्टी को दे देता है एक लाख रुपए का बॉन्ड, ठीक है, तो वो पॉलिटिकल पार्टी क्या करेगी, पंद्रह दिनों के अंदर बैंक में इसको कैश कराएगी, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस है, ठीक है। तो इससे क्या था, बैंक ये ELECTORAL BOND लाने का पीछे मकसद ये था कि इलेक्टोरल फंडिंग में जो है वह करप्शन को रोका जाए, ट्रांसपेरेंसी लाया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं वो ट्रांसपेरेंसी इसमें नहीं है। और Supreme Court ने अपने वर्डिक्ट में क्लियरली बोला है कि राइट टू नो का ये वायोलेशन है, जो कि फंडामेंटल राइट्स है, क्योंकि ये पता ही नहीं चलता है कौन डोनेट कर रहा है कौन नहीं डोनेट कर रहा है, ठीक है। तो इसीलिए जो है वह पूरा वर्डिक्ट जो है वो Supreme Court ने अभी दिया है। अब देखिए दोस्तों इसमें कंसर्न क्या क्या था, तो ये जो कंसर्न है इस ELECTORAL BOND में, तो ये जो है कॉन्ट्राडिक्टिंग इट्स बेसिक आइडिया। तो बेसिक आइडिया क्या था कि ट्रांसपेरेंसी लाएगी, इक्वालिटी आएगा कि सबको जो है वह इक्वली सारे पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग किया जाएगा, जो कि जैसा हो नहीं रहा है। As per ADR report, ADR report के अनुसार जो है लगभग जो है वह 90% ऑफ टोटल फंड जो है वह एक ही पार्टी को, BJP को गया है, ठीक है। और बाकी 10% में अदर सारे पॉलिटिकल पार्टी जैसे CONGRESS हो गया, आम आदमी पार्टी हो गया, एनसीपी हो गया, ठीक है। तो ये अगर देखें लास्ट फाइव सिक्स ईयर का यही रिकॉर्ड है। तो कहीं ना कहीं जो है एक पार्शलिटी हो रही है, जनरली ये देखा ट्रेंड देखा जा रहा है कि जो पार्टी सत्ता में है उनको ज़्यादा फंडिंग हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ये डेमोक्रेसी को ये नुकसान करता है, ठीक है। तो यही है, या ब्लो टू डेमोक्रेसी, ये भी एक कंसर्न है आपका। फेवरेटिज्म टुवर्ड्स रिच कॉर्पोरेट। अब देखिए सपोज जो कोई कॉर्पोरेट है, ऐसा दलील दिया गया है वहाँ पे Supreme Court में प्रशांत भूषण और कपिल सिब्बल दोनों के द्वारा कि अगर कोई अगर कॉरपोरेट एजेंसी जो है, कोई कंपनी है, अगर पैसा किसी पॉलिटिकल पर रूलिंग पार्टी को देती है तो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली उसको फ़ायदा भी होता है। तो कहीं ना कहीं ये जो है वह क्रूनी कैपिटलिज्म शो करते हैं, क्रूनी कैपिटलिज्म को बढ़ावा देने का काम किया जा सकता है, ठीक है। ये जो है वह फ्री और फेयर इलेक्शन जो हमारा बेसिक राइट्स है, फंडामेंटल बेसिक राइट्स है, बेसिक स्ट्रक्चर है आप हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसको भी ये कहीं ना कहीं वैल्यूएट कर रहा है। और ये राइट टू नो, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी जैसे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वह जनता के प्रति रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, क्योंकि जनता उसको वोट देती है फिर वो सत्ता में आती है, तो जनता को पूरी तरह से अधिकार है, राइट्स है कि आखिर पॉलिटिकल पार्टी क्या कर रही है, फंड को कैसे यूटिलाइज कर रही है, जो वो डोनेशन दे रहा है पार्टी, पार्टी को, तो वो उसको चैनलाइज अच्छे से कर रही है नहीं कर रही है, उसको जानने का अधिकार है। तो कहीं ना कहीं ये, राइट टू नो का ये वायोलेशन है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों पूरा वर्डिक्ट क्या है Supreme Court का, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो ये है पूरा वर्डिक्ट है कि electoral bond scheme has been struck down as a unconstitutional. तो Electoral Bond जो है वह अनकॉन्स्टिट्यूशनल, असंवैधानिक घोषित कर दिया गया है Supreme Court के द्वारा। और ये जो दलील दिया गया है कि स्कीम जो है वह वायोलेट करता है right to information of the citizen, right to information जो फंडामेंटल राइट्स है उसको ये कहीं ना कहीं ये इम्पैक्ट करता है, जो कि हमको आर्टिकल 19(1) ए के तहत जो है कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दिया गया है। और ये जो transparency in political funding can not be achieved, तो जो हमारा गोल था, जिसके लिए, जिस पर्पज से लाया गया था कि पॉलिटिकल फंडिंग में ट्रांसपेरेंसी आएगी, तो ये कहीं ना कहीं उसको पूरा नहीं करता है, क्योंकि पता ही नहीं चल रहा है कौन फंडिंग कर रहा है कौन नहीं कर रहा है, ठीक है, उसका नाम नहीं जारी किया जा रहा है, ये right to, right to information act के अंदर ये नहीं आता है, उसके बाहर रखा गया है। तो ये एक इशू था, इसीलिए ये पूरा वर्डिक्ट में ये बात कही गई है। और दूसरा पॉइंट ये है कि जो, टॉप कोर्ट ने, ने ऑर्डर किया है कि एसबीआई जो, Electoral Bond इशू करता है वो अब इसको इशू नहीं करेगा, उसको बंद कर दिया गया है विथ इमीडिएट इफेक्ट। और State Bank of India has been asked to furnish the detail of donation. तो अभी जितने भी अभी तक जो डोनेशन मिले हैं पॉलिटिकल पार्टी को, तो उसके बारे में डिटेल, इंफॉर्मेशन जो है वह बताएगा। किसको बताएगा? इलेक्शन कमीशन को बताएगा। कब तक? सिक्स मार्च 2024, ठीक है, तब तक जो है सारा इन्फॉर्मेशन जो है वह उसको फॉरवर्ड करेगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सिक्स मार्च तक। उसके बाद सिक्स मार्च के बाद जो है within a week election commission जो है अपने वेबसाइट पर सारे जितने भी डोनेशन मिले हैं पॉलिटिकल पार्टी को सारा जो है वह पब्लिश करेगा अपने वेबसाइट पे, ठीक है। तो और इसमें यह भी कहा गया है कि Electoral Bond जो है, आ, अभी तक जिन पॉलिटिकल पार्टी ने इनकैश नहीं कराया है उसको, तो उसको परचेजर को रिटर्न कर दिया जाए, ठीक है। तो ये भी एक वर्डिक्ट का एक पॉइंट है। तो ओवरऑल जो है वह ये पूरा वर्डिक्ट है दोस्तों, ये इससे आपको एक अंडरस्टैंडिंग मिलेगा और कि ये पूरा मामला है क्या। और कहीं ना कहीं ये एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट है जो कि पॉलिटिकल फंडिंग और ब्लैक मनी का यूज जो इलेक्शन में होता है उसको कम करने में ये एक लैंडमार्क साबित होगा। एक बहुत ही हिस्टोरिकल जजमेंट है और बहुत ही सराहनीय है, Supreme Court के द्वारा ये आया हुआ जजमेंट है। और तो चलिए I hope कि पूरा समझ में आ गया होगा ये दोस्तों कि Electoral Bond है क्या और Supreme Court का वर्डिक्ट क्या है इससे रिलेटेड और ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्या-क्या डायमेंशन है इसमें, क्यों ये चैलेंज था, कंसर्न क्या-क्या था इससे, इसके पीछे। तो चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दोस्तों। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल तो इसको सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। चलिए हम लोग फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।